नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। Maharashtra में ड्रग कार्टेल को लेकर NCB बड़ी बड़ी कार्रवाई कर रही है और Shah Rukh Khan के बेटे की जो गिरफ्तारी हुई थी, अभी तक Shah Rukh Khan के बेटे को बेल नहीं मिली है और 20 तारीख को बेल को लेकर सेशन कोर्ट में सुनवाई भी है। पर बात यहां पर यह बड़ी है कि एक तरफ जहां पर NCB यानी कि नेशनल एजेंसी इस तरीके से काम कर रही है, तो दूसरी तरफ NCP और शिवसेना के नेताओं की नींद उड़ी हुई है। आर्यन खान उन तमाम लोगों को लेकर जिन लोगों की गिरफ्तारी इस ड्रग मामले को लेकर हुई है या फिर जिनके नाम ड्रग मामले को लेकर सामने आ रहे हैं। एक तरफ जहां पर नवाब मलिक रात को, आधी रात को ट्वीट करते हैं और अपनी बेचैनी जग जाहिर करते हैं कि वो कितने बेचैन हैं अपने दामाद और आर्यन खान की गिरफ्तारी को लेकर, तो वहीं दूसरी तरफ शिवसेना के नेता जा पहुंचे हैं सुप्रीम कोर्ट, वो भी आर्यन खान के मौलिक अधिकारों के लिए। जी हां, जिस तरीके से लगातार शिवसेना के नेताओं की तरफ से बयान सामने आ रहे हैं, चाहे फिर वो Uddhav Thackeray हो, Sanjay raut हो या फिर हो किशोर तिवारी, NCP के नेता किशोर तिवारी अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुके हैं आर्यन खान को बचाने के लिए। और आर्यन खान के लिए जो अब एक याचिका डाली गई है सुप्रीम कोर्ट में इन्हीं शिवसेना के नेता की तरफ से, किशोर तिवारी की तरफ से, इसमें किशोर तिवारी का कहना है कि आर्यन खान के मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है, अपमान हो रहा है और बार बार पे जिस तरीके से आर्यन खान को बेल नहीं मिल रही है, ये भी एक आरोपी का अपमान है, आरोप का अपमान है, आरोप अभी तक सिद्ध नहीं हुआ है। एक तरफ जहां पर वकालत करते हुए नजर आ रहे हैं ये शिवसेना के नेता किशोर तिवारी आर्यन खान की, तो वहीं दूसरी तरफ ऐसा लग रहा है कि जिस तरीके से NCB बड़ी बड़ी कार्रवाई कर रही है तो उससे भी परेशान है शिवसेना के ये नेता, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने अपनी याचिका में ये लिखा है और याचिका में ये तक कहा गया है कि जिस तरीके से बड़ी बड़ी कार्रवाई कर रही है NCB, तो NCB की भी जांच होनी चाहिए। ये बड़ा सवाल है कि NCB जिस तरीके से Maharashtra में चल रहे ड्रग कार्टेल को लेकर जनता के सामने आ रही है, बड़ी बड़ी रेड Maharashtra में मारी जा रही हैं और नामी ग्रामी कलाकारों के नाम सामने आ रहे हैं, तो इसी को लेकर क्यों Maharashtra के नेताओं की नींद उड़ी हुई है। नवाब मलिक रात को बैठकर ट्वीट करते हैं और कहते हैं कि NCB के सामने जो आर्यन खान ने अपना चीजें कबूली हैं, उन्होंने कहा था कि मुझे छोड़ दीजिए और मैं अच्छा मैं एक अच्छा इंसान बनूंगा, गरीब लोगों की मदद करूंगा, उस सारी चीजों की वीडियो सार्वजनिक करे NCB. तो दूसरी तरफ NCB के नेता सुप्रीम कोर्ट के चक्कर काट रहे हैं सिर्फ इसीलिए कि आर्यन खान को बेल मिल जाए, और इसी तरीके से याचिकाएं लगाई जा रही हैं, रात भर ट्वीट किए जा रहे हैं। नेताओं के लिए तरफ से जो बेचैनी निकलकर सामने आ रही है, तो सवाल यही है कि बॉलीवुड जिस तरीके से Maharashtra में काम करता है, Maharashtra में बॉलीवुड बसा हुआ है और कितने दिनों से वहां फिल्में बनाई जाती हैं, सालों से बॉलीवुड Maharashtra में है, तो इसको लेकर नेताओं को इतनी ज्यादा बेचैनी क्यों?
आखिरकार सरकार और बॉलीवुड के बीच में ऐसा क्या संबंध है जो अभी सत्ताधारी पार्टी जो Maharashtra में अभी है, चाहे फिर वो NCP हो या फिर शिवसेना या फिर इनके बड़े बड़े नेता, एक तरफ शरद पवार की तरफ से बड़े बयानबाजी किए जा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ आर्यन खान को लेकर, तो दूसरी तरफ Maharashtra के चीफ मिनिस्टर भी इसी तरीके का बयानबाजी देते हैं और कहते हैं कि NCB सही काम नहीं कर रही है या फिर चुटकी भर ड्रग्स को लेकर लोगों की गिरफ्तारी कर रही है। तो ऐसा क्या मामला है, ऐसे कौन से रिश्ते हैं बॉलीवुड, Shah Rukh Khan और इन नेताओं के बीच में जो इतनी ज्यादा बेचैनी जो नेताओं की सामने आ रही है? अगर नवाब मलिक रात को ढाई बजे ट्वीट कर भी रहे हैं तो इसको लेकर जनता का भी यही सवाल है कि रात को ढाई बजे परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है नवाब मलिक जी आपको, क्योंकि आपका खुद का दामाद जिस तरीके से फंसा हुआ है वो बेचैनी आर्यन खान की नहीं है, वो दामाद की यानी कि समीर खान को लेकर है। जिस तरीके से इनका दामाद यानी कि नवाब मलिक का दामाद भी इसी कार्टेल यानी कि ड्रग मामले से जुड़े हुए हैं और उनकी भी गिरफ्तारी NCB की तरफ से भी की गई थी। जहां पर एक तरफ नेताओं की नींद उड़ी हुई है, कभी कोई सुप्रीम कोर्ट पहुंच रहा है, कोई रात को ट्वीट कर रहा है या फिर कोई केंद्र सरकार पर निशाना साधने का प्रयास कर रहा है, तो चीजें निकलकर यही सामने आ रही है कि शायद ये किसी ना किसी चीज की खींच है और ये खींच इस बात की है कि Maharashtra में जिस तरीके से लगातार रेड मार रही है NCB या फिर जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े के हाथ में एक के बाद एक कार्रवाई लग रही है। और बात करें नेताओं की बयानबाजी की, तो जिस तरीके से बार-बार पे समीर वानखेड़े को कटघरे में खड़ा करने का प्रयास Maharashtra की सरकार की तरफ से किया जाता है, तो अभी कुछ दिन पहले समीर वानखेड़े साफ कर चुके हैं कि सत्य की जीत होगी और उसके बावजूद भी उन्होंने नेताओं से एकदम पोलाइटली, मतलब सभ्य भाषा में, सभ्य भाषा में रिप्लाई दिया, दशहरे की शुभकामनाएं भी दी थी। मतलब ये बात एक तरफ से बड़ी चौंकाने वाली है कि जहां पर एक तरफ सारे नेता खिसियाए बैठे हैं Maharashtra की सत्ताधारी पार्टी के और एक के बाद एक वो निशाना साधते रहते हैं समीर वानखेड़े को लेकर, तो वहीं समीर वानखेड़े इतनी पोलाइट यानी कि सभ्य भाषा में, इस सभ्य भाषा का इस्तेमाल करके उन्होंने नेताओं की जो जगह है वो उन्हें बता दी है। उन्होंने कहा कि दशहरे की शुभकामनाएं मेरी तरफ से और सत्य की जीत होगी, और उसी सत्य के लिए लगातार NCB काम कर रही है, क्योंकि जिस तरीके से तीन तारीख को यानी कि तीन अक्टूबर को गिरफ्तार किया गया था आर्यन खान को क्रूज शिप से, जहां पर ड्रग्स की पार्टी चल रही थी, तो ये एक बड़ा बात, ये एक बड़ा मामला है जहां पर डिजिटल चैट भी है NCB के पास और आर्यन खान इस बात को खुद भी कबूल कर चुके हैं NCB के सामने कि हाँ वो पिछले चार सालों से ड्रग लेते हैं। जहां पर एक तरफ चीजें निकलकर ये सामने आ रही है कि आर्यन खान NCB NCB के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े से ये कहते हैं कि उन्हें इस बार जमानत मिल जाने दीजिए, उन्हें जमानत दे दीजिए, उन्हें छोड़ दीजिए, वो अच्छे इंसान बनकर दिखाएंगे।
गरीबों की मदद करेंगे, तो वहीं दूसरी तरफ इन बातों पर भी विश्वास नहीं होता है नवाब मलिक जैसे नेताओं को जो बार-बार पर NCB को लेकर सवाल खड़े कर रहे हैं। क्योंकि जिस तरीके से नेक्सस है Maharashtra में, फिर वो बॉलीवुड को लेकर हो, ड्रग्स को लेकर हो, माफियाओं को लेकर हो, क्योंकि जनता की तरफ से लगातार ये प्रश्न उठता है कि अगर इतनी करोड़ों में मूवी बनाई जाती है, 2000 करोड़, 200 करोड़, तमाम पैसे और 100-100 करोड़ रुपए के तो बजट फिक्स किए जाते हैं, तो आखिरकार ये पैसा इन फिल्मों में आता कहाँ से है, कहाँ से है? तो ये जो गठजोड़ है पॉलिटिशियंस और बॉलीवुड के बीच में या फिर माफिया के साथ में, ये कहीं निकल कर सामने ना आ जाए, कहीं इसी बात की खींच तो Maharashtra की सत्ताधारी पार्टी के लिए नहीं है। क्या यही बड़ी वजह तो नहीं है कि Uddhav Thackeray से लेकर शरद पवार और शरद पवार से लेकर कोई भी छोटे से बड़े नेता इन सब चीजों को लेकर आर्यन खान की गिरफ्तारी को लेकर बार बार पे बयान दे रहे हैं। जहां पर एक तरफ दशहरे के मौके पर, त्योहार के मौके पर Uddhav Thackeray की खींच दिखाई देती है, तो वहीं दूसरी तरफ जहां पे पूरा भारत सो रहा होता है तो नवाब मलिक बेचैन होकर NCB पर सवाल दागने की कोशिश करते हैं। और एक तरफ जहां मामला अभी सेशन कोर्ट में ही है आर्यन खान का, तो NCP के Shivsena के नेता किशोर तिवारी सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाते हैं सिर्फ और सिर्फ इसीलिए कि आर्यन खान के जो मौलिक अधिकार है उनका हनन हो रहा है। अब आर्यन खान को अभी तक बेल क्यों नहीं दी गई है, आर्यन खान के साथ इस तरीके की चीजें क्यों हो रही हैं, इतना ज्यादा दर्द क्यों है पॉलिटिशियंस को, Maharashtra की सत्ताधारी पार्टी को आखिरकार आर्यन खान को लेकर। Shah Rukh Khan एक नामी गिरामी कलाकार हैं, तो उनके बेटे के लिए इतना ज्यादा प्यार क्यों है इन नेताओं को लेकर? क्या 100 करोड़ रुपए वाली जो बात थी वो कहीं Shah Rukh Khan या फिर ऐसे ही कई कलाकारों से तो नहीं जुड़ी हुई, जिन तारों को छुपाने का प्रयास इस Maharashtra की सरकार की तरफ से किया जा रहा है? क्योंकि लगातार इस तरीके के सवाल आज जनता की तरफ से उठ रहे हैं Maharashtra की सरकार को लेकर। और एक Maharashtra की सरकार है जो ना कि जनता की सुन रही है, ना Maharashtra के किसानों की सुन रही है, ना Maharashtra के लोगों की सुन रही है। अगर सिर्फ Maharashtra में जो बैठी हुई सत्ताधारी पार्टी है, सरकार है, उसे आवाज आती है तो सिर्फ बॉलीवुड के लोगों की। कभी रिया चक्रवर्ती को बचाने का प्रयास किया जाता है तो कभी बॉलीवुड में से इन्हीं ड्रग्स के मामले में पकड़े गए कलाकारों को लेकर। नवाब मलिक तो ये भी कह देते हैं कि NCB की तरफ से झूठे केस बनाए जा रहे हैं। अब और दूसरी तरफ ये कह देते हैं, शरद पवार की तरफ से कहा जाता है कि वो तंबाकू है, वो ड्रग्स नहीं है। आखिरकार क्यों इतनी ज्यादा हमदर्दी इन नेताओं की तरफ से बॉलीवुड को लेकर दिखाई जा रही है? एक तरफ जहां पे एजेंसियों को लेकर सवाल खड़ी कर रही है ये, एक तरफ Maharashtra में ये सत्ताधारी पार्टी के सभी नेताओं का बयान, चाहे फिर वो शरद पवार हो, Uddhav Thackeray हो, इनके ये बयानबाजी होती है कि केंद्र सरकार हमारी सरकार को गिराने के लिए इन सब एजेंसियों का इस्तेमाल कर रही है, चाहे फिर वो ईडी हो, सीबीआई हो, IT हो या फिर NCB हो, इन सब एजेंसियों का इस्तेमाल कर रही है। तो दूसरी तरफ Maharashtra की जो सरकार है ये बात भूल जाती है कि Maharashtra सरकार आखिर क्यों मुंबई पुलिस का इस्तेमाल कर रही है। यहां पर जनता की तरफ से यह भी सवाल है कि ना ही तो Maharashtra में ये जो सरकार है, ये जो तीन तिगाड़ी सरकार है, ना ही तो ये NCB को काम करने दे रही है, ना ही तो ये दूसरी तरफ मुंबई पुलिस को काम करने दे रही है। क्योंकि मुंबई पुलिस जिस तरीके से पिछले सालों में काम किया करती थी और मुंबई पुलिस की काफी ज्यादा तारीफ भी हुआ करती थी कि काफी ज्यादा फुर्तीली है मुंबई पुलिस और हर चीज को जमकर पकड़ती है और जिस केस में लग जाती है मुंबई पुलिस वो ढंग से काम करती है Maharashtra पुलिस। और आज जिस तरीके के हाल मुंबई पुलिस के हैं कि पालघर में लिंचिंग भी हो जाती है, वहां पर एक पुलिस वाला खड़ा भी रहता है और उसी की मौजूदगी में साधु संतों को मार दिया जाता है, उस पर कोई कार्रवाई भी नहीं बिठाई जाती। जनता एक तरफ मांग करती है कि उस पर सीबीआई की जांच होनी चाहिए, पर यही सरकार जो आज आर्यन को लेकर हर कोई नेता रात को ले, रात को ट्वीट कर रहा है तो कोई सुप्रीम कोर्ट के चक्कर काट रहा है, और यही नेताओं के मुंह पर टेप लग गया था जिस टाइम पर पालघर में लिंचिंग हुई थी। तमाम सवाल हैं जो आज जनता की तरफ से निकलकर सामने आ रहे हैं और सरकार को लेकर आज खड़े किए जा रहे हैं। और वही सरकार जो आज Uddhav Thackeray के दिल में उनकी सरकार कहीं ना कहीं जाने का प्रयास है, तो दूसरी तरफ Uddhav Thackeray कहते हैं कि हमारी सरकार को दो साल होने वाले हैं, हमारी सरकार को गिरा कर दिखाओ, हमारी सरकार को गिराकर दिखाओ कहने वाले Uddhav Thackeray खुद नहीं जानते कि सरकार में से जिस तरीके से एक तरफ से घोटाले निकलकर सामने आ रहे हैं, तमाम ऐसे नेता हैं जिनको लेकर ईडी अभी तक जांच कर रही है, ईडी सीबीआई जांच कर रही है, अनिल देशमुख का कुछ पता नहीं है, परमवीर की तरफ से तमाम नाम लगाए गए थे, सचिन वझे ने सौ करोड़ रुपए की वसूली को लेकर कह दिया था कि सरकार के नेता मुझसे सौ करोड़ रुपए की वसूली करवाते थे। और आज इन सारे नेताओं, जो आज नेता हैं, इन्हीं सत्ताधारी पार्टियों के नेता आज इन सारी चीजों को भूलकर, Maharashtra की जनता की समस्याओं को भूलकर, जो किसान आत्महत्या Maharashtra में कर रहा है उन समस्याओं को भूलकर सिर्फ और सिर्फ दिखाई देता है तो सिर्फ ड्रग्स गंजेड़ियों को बचाने का काम दिखता है इस सरकार को। और इसीलिए यही बड़ी बात है कि NCB को लेकर बार-बार सवाल खड़े करते हैं नवाब मलिक और ये तक कह देते हैं कि झूठे केस बनाए जा रहे हैं, ड्रग्स और तंबाकू में अंतर नहीं पता है, तमाम तरीके की चीजें आखिरकार क्यों Shah Rukh Khan के बेटे को बचाने का प्रयास लगातार ये सत्ताधारी पार्टी कर रही है। और दूसरी तरफ अगर आर्यन खान की बात करें तो आर्यन खान इस बात को खुद ही कबूल कर चुके हैं NCB के सामने कि हाँ, उन्हें वो चार साल से ड्रग्स लेते थे, मतलब आर्यन खान चार साल से ड्रग्स लेते थे, इस बात का वो खुद ही कबूलनामा NCB के सामने कर चुके हैं। तो दूसरी तरफ ये सरकार के लोग आखिरकार आर्यन खान को इतनी जल्दी बचाने का क्या पड़ी है, ऐसे कौन से राज हैं इस सरकार के जो खुलकर इस मामले से निकलकर सामने ना आ जाए? क्या NCB की कार्रवाई से डरी हुई है पूरी की पूरी Maharashtra सरकार? क्योंकि जिस तरीके का बयान दिया गया था अभी NCB के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े की तरफ से, उन्होंने कहा था कि अगर चैट मिली है, डिजिटल चैट है आर्यन खान को लेकर NCB के पास, जिसमें ये साफ साबित होता है कि हाँ, कुछ बड़े नाम भी इसके पीछे आ सकते हैं। जिस तरीके से अभी डिजिटल जो प्रूफ्स हैं, डिजिटल एविडेंस हैं NCB के पास, क्या यही बड़ी बात तो नहीं है कि ये जो तार हैं ये Maharashtra की सरकार के कुछ नेताओं से जुड़े हुए हो सकते हैं? क्योंकि अगर ड्रग्स को लेकर हम बात करें तो ड्रग्स का मामला Maharashtra में नया नहीं है। जब से सुशांत सिंह राजपूत हमारे बीच से गए हैं तब से कई बार ऐसे मामले निकलकर Maharashtra से सामने आ चुके हैं और लगातार NCB बड़ी बड़ी रेड मार रही है, चाहे फिर वो दीनू मौर्य हो, अर्जुन रामपाल हो या फिर तमाम और बड़े कलाकार हो, सारा अली खान हो, श्रद्धा कपूर हो, दीपिका पादुकोण हो और अब जाकर Shah Rukh Khan के बेटे हो। लगातार नामी ग्रामी हस्तियों के नाम सामने आ रहे हैं और उनकी तरफ से बातों को, कुछ स्टार्स तो ऐसे भी हैं जो बातों को कबूल रहे हैं कि हाँ वो ड्रग्स लेते हैं, उसके बावजूद भी सरकार हमेशा बॉलीवुड के जो सितारे हैं, हस्तियां हैं, जो सबसे ज्यादा टैक्स भरते हैं, यानी कि जिस तरीके की बात जो बयान जया बच्चन की तरफ से दिया गया था कि बॉलीवुड वाले लोग, Maharashtra के लोग सबसे ज्यादा टैक्स पेयर्स हैं, तो ये इन्हीं टैक्स पेयर्स को बचाने के लिए आखिरकार इतना ज्यादा प्रयास क्यों कर रही है Maharashtra की सरकार, जिनके खुद के नेताओं के ऊपर कार्रवाई चल रही है, जिनके खुद के नेता सौ-सौ करोड़ रुपए की वसूली करते हुए पाए जाते हैं और आज वो एजेंसियों को लेकर सवाल खड़े कर रहे हैं कि एजेंसियां अपना पूरी तरीके से काम नहीं कर रही हैं और एजेंसियों को केंद्र सरकार सिखा पढ़ा रही है हमारे खिलाफ, हमारी सरकार को गिराने के लिए। तो जनता का सिर्फ एक यही सवाल है कि आखिरकार बॉलीवुड और शिवसेना NCP के नेताओं के बीच ऐसा कौन सा संबंध है जो NCP के नेता बार-बार पर ट्वीट कर रहे हैं, शिवसेना के किशोर तिवारी जैसे नेता आखिरकार क्यों सुप्रीम कोर्ट के चक्कर काट रहे हैं और क्यों Uddhav Thackeray को इतना ज्यादा प्यार आ रहा है बॉलीवुड पर, जिसको लेकर आज के आज से पहले तो इतना ज्यादा बयानबाजी नहीं करते थे, पर आज इतना ज्यादा प्यार क्यों है बॉलीवुड को लेकर। इसी तरीके की और भी ज्यादा देश और दुनिया की खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से। धन्यवाद।